I am Gajendra Sharma, welcome to Adda247 school. तो भाई कैसे हो आप लोग सारे के सारे, जल्दी से एक बार कमेंट करके बता दीजिए कैसे हैं आप लोग सारे के सारे, अच्छे हैं या नहीं है। क्योंकि आज हम लोग जो पढ़ने वाले हैं वो पढ़ने वाले हैं optical instruments. और आप लोगों को मैंने थोड़ा बोला था कि आज से हमारी उड़ान सीरीज स्टार्ट होने वाली है, बट क्या हुआ बेटा, थोड़ा सा टेक्निकल प्रॉब्लम थी जिसकी वजह से क्या हुआ कि उड़ान सीरीज जो अपनी है वो कल से स्टार्ट होने वाली है। सात से लेकर नौ बजे का बिल्कुल स्लॉट को बुक कर लेना, क्योंकि उस स्लॉट के अंदर यार धमाकेदार चीजें सीखने वाले हैं और सारे चैप्टर्स को कंप्लीट कर देंगे विद इन सेवन डेज। सेवन डेज के अंदर हम लोग बहुत बेहतरीन ढंग से सारी चीज कर देंगे। अंकित राजपूत हेलो बेटा, कैसे हैं भाई? गुड इवनिंग बेटा, सभी को गुड इवनिंग। कैसे हो भाई सारे के सारे, कैसे हैं भाई सारे लोग, जल्दी से मुझे एक बार बता दीजिए। एकदम बढ़िया, क्योंकि आज की क्लास में मैं आप लोगों को जो पढ़ाने वाला हूं ना भाई, ये भी इंपॉर्टेंट है अपने आप में, इसलिए मैंने क्या किया कि चलो आज की क्लास अगर अपनी उड़ान सीरीज नहीं स्टार्ट हो रही है आज तो, बट कोई ना, आज हम लोग सीखेंगे अच्छी जगह चीजें चीजों को करेंगे। तो आज जो मैं आप लोगों को बताने वाला हूं कि microscope क्या होता है और उसके अलावा Telescope क्या होता है, इनकी डेरिवेशंस कैसे होती हैं और डेरिवेशंस को करते टाइम हमें क्या-क्या चीजों को ध्यान रखना चाहिए, कैसे इसके अंदर हम लोग वैल्यूज को लेते हैं, इमेज कैसे सेंड होती है, उसके अलावा हम लोग देखेंगे कि कैसे हमारा इसके अंदर ऑब्जेक्ट को हम लोग लेते हैं, सारी चीजों को हम लोग इसके अंदर देखने वाले हैं बहुत बारीकी से। क्या करने वाले हैं बेटा, बारीकी से हम लोग देखने वाले हैं। तो जितने भी हमारे optical instruments की बात करता हूं, किसकी बात करता हूं बेटा, optical instruments की बात करता हूं। तो बेटा इसको हम लोग देखते हैं, अगर मैं बात करूं optical instruments में तो हम लोग देखते हैं कि सर microscope और Telescope हमारा होता है। और जब microscope की बात की जाती है तो वो microscope होता है बेटा, उसको हम लोग दो टाइप से पढ़ते हैं। एक हमारा होता है simple microscope, एक हमारा होता है compound microscope. इसके पीछे का रीजन क्यों है कि सर हम लोग ये चीज क्यों पढ़ रहे हैं, सिंपल क्यों पढ़ रहे हैं बेटा, सिंपल के पीछे का ये लॉजिक है कि जब आप लोग कंपाउंड पढ़ोगे तो वहां पर m is equal to M naught M E आता है और एम ई की वैल्यू हमें जो मिलती है वो simple microscope के अंदर जो वैल्यूज होती हैं उसके थ्रू हम लोगों को मिलती है। क्या होता है, उसके थ्रू हम लोगों को मिलती है। इसलिए मैंने वो चीज पहले आप लोगों को बताने वाला हूं simple microscope के बारे में, और फिर हम लोग देखेंगे compound microscope. विद इन ये हमारा जो वन आवर का टाइम है इसके अंदर मैं सारी चीजें आप लोगों को बता दूंगा, क्योंकि ये हमारा क्रैश कोर्स बैच है। और इसके अलावा याद रखिएगा कि उड़ान सीरीज सबसे वेट जो लोग कर रहे हैं उस उड़ान सीरीज का, वो सीरीज हमारी कल से स्टार्ट होने वाली है। सात से नौ बजे के शेड्यूल के अंदर उड़ान सीरीज हम लोग पढ़ने वाले हैं। और उड़ान सीरीज यार अपने आप में उसके लिए मैंने बहुत ज्यादा मेहनत की है, जिससे क्या है आप लोगों को बहुत बेहतरीन ढंग से काम हो जाए। सर दो इमेज होती हैं कंपाउंड के अंदर। मोनिका त्यागी हेलो बेटा। बेटा देखिए दो इमेज फॉर्म होती है, सब चीज मैं बता दूंगा। सर अब उड़ान सीरीज का वेट नहीं होता, I am very excited. Yes बेटा, उड़ान सीरीज कल से अपनी स्टार्ट होने वाली है। उड़ान सीरीज की मैं उसके लिए यार बहुत मेहनत की है मैंने, उसके कंटेंट के लिए, उसके लिए बहुत ज्यादा मेहनत की है, जितनी मैंने मैराथन्स वगैरह के लिए की है उतना ही ज्यादा, जिससे क्या है आप लोग बेहतरीन ढंग से सारी चीजों को सीख जाओगे। इतनी गारंटी है कि यार वो जो टाइम आप लोग मेरे साथ इन्वेस्ट करोगे ना, वो टाइम में आप लोग सारी चीजों को बहुत बेहतरीन ढंग से सीख जाओगे, इतनी गारंटी मेरी है।
यस बेटा, स्टार्टिंग से चैप्टर चैप्टर नंबर एट कंप्लीट होगा। उसके अंदर यह है उड़ान सीरीज के अंदर मैं आप लोगों को बता देता हूं, उड़ान जो सीरीज है इसके अंदर मैं आप लोगों को जो सारे के सारे जो चैप्टर्स हैं, लाइक मैं लाइव जो लूंगा बेटा आपको लगभग तीन दिन सत्रह तारीख तक मैं लाइव लेने वाला हूं। उसके बाद मैं अठारह, उन्नीस और बीस को संडे को भी आपको क्लास मिलेगी और सेम टाइम सात से नौ बजे, या फिर मैं बता दूंगा आप लोगों को जो भी टाइमिंग के अंदर चेंजेस होते हैं वो सारी चीजें मैं आप लोगों को बताने वाला हूं। लेकिन यार बहुत बेहतरीन है, अपने जितने भी दोस्त हैं फ्रेंड्स हैं सबको शेयर कर देना, उससे बेहतरीन कंटेंट आपको नहीं मिलेगा। इतनी गारंटी मैं देता हूं कि दो घंटे आप लोग इन्वेस्ट करोगे उसके अंदर आप लोगों को पूरा कॉन्सेप्ट, उससे से रिलेटेड और उसके अलावा जो न्यूमेरिकल्स हैं वो सारी चीज आप लोग उसके अंदर पढ़ने वाले हो। ठीक है भाई, तो चलिए शुभ शुभारंभ करते हैं आज की क्लास का। और इसके अंदर देखते हैं कि सर हमारे जो ये optical instruments होते हैं ये हमारे कितने टाइप्स के होते हैं। भाई दोनों टाइप्स बता दिए, एक होता है Microscope, एक होता है Telescope. Microscope का मतलब क्या हुआ कि सर जो छोटी छोटी चीजें होती हैं उनको देखने के लिए हम लोग जिस इंस्ट्रूमेंट का यूज करते हैं वो होता है Microscope. अब आता है Telescope. Telescope का मतलब होता है बेटा कि जो हमसे दूर है प्लैनेट्स हैं और मून लाइक जो भी हमसे दूर चीजें हैं उनको देखने के लिए जिस इंस्ट्रूमेंट का यूज करते हैं वो हमारी। यस बेटा, केमिस्ट्री का टाइम चेंज हो जाएगा, टेंशन ना लो। उड़ान सीरीज अपनी जो सात से नौ बजे होने वाली है, उसके अलावा जो केमिस्ट्री क्लास होती है सर तीन से चार रखना। ओके बेटा, उड़ान सीरीज का बेटा टाइम फिक्स है, टेंशन ना लो। उड़ान सीरीज में आप लोगों को कोई डिस्टर्बेंस नहीं होगा, ना ही आपका किसी चीज का नुकसान होने वाला है, टेंशन ना लो। ठीक है भाई, ना मैं आपका किसी चीज का नुकसान होने दूंगा कि आपको जब वादा किया है यार तो यार उसको निभाऊंगा। ठीक है भाई, तो टेंशन ना लो। होली स्पेशल इससे बेहतरीन लगता नहीं है मुझे कि कोई गिफ्ट आप लोगों को मिलेगा। तो चलिए शुरुआत करते हैं और देखते हैं। सबसे पहले तो मैं बात करता हूं बेटा simple microscope. simple microscope का मतलब क्या हुआ कि सर सिंपली हम लोग किसी चीज को देख रहे हैं, लाइक अगर मेरे पास कोई छोटी चीज है उसके अंदर मैं सिर्फ एक लेंस यूज कर रहा हूं, उसको मैं क्या बोलूंगा, simple microscope. अगर डबल लेंस यूज कर रहा हूं तो compound microscope. और Telescope के अंदर हम लोग क्या करते हैं सर, एक तो लेंस हमारी आंखों की तरफ होता है, एक बड़ा लेंस होता है जो हमारे क्या होता है जिसकी फोकल लेंथ ज्यादा होती है, जिसका अपर्चर ज्यादा होता है, जो हमारा किसका होता है, नॉट पॉसिबल मोनिका। <laughs> हाँ सर उसका सही है। ठीक है भाई, तो उसके अंदर हम लोग क्या पढ़ने वाले हैं बेटा, इसके अंदर क्या होगा देखो, सबसे पहले देखिए कि हमारी जो आंख होती है ना, सर मैं स्कूल जाऊंगी तो दोपहर की क्लास नहीं ले पाऊंगी। बेटा दोपहर में नहीं होगा, अर्ली मॉर्निंग क्लासेज होंगी, टेंशन ना लो। हमारी जो ये सीरीज है ये हमारी सीरीज सात से नौ बजे होने वाली है, क्योंकि बेटा सात से नौ बेस्ट टाइम है, सारे लोग होंगे घर पे और सब लोग पढ़ पाएंगे। ठीक है भाई, कोई दिक्कत की बात नहीं है। अब देखिए मेरे भाई इसके अंदर क्या है कि सर ये हमारा क्या होता है सर, अगर आप लोगों को पता हो तो हमारी जो आई होती है उससे जो मिनिमम डिस्टेंस जो होती है ना, जिसको हम लोग देख पाते हैं इजीली, वो हमारी होती है 25 सेंटीमीटर। तो लिख लेना, बुक्स के अंदर कभी कभी पूछ लिया जाता है कि मिनिमम डिस्टेंस कितनी होती है, तो वो होती है 25 सेंटीमीटर, जिसको हम लोग इजीली विजिबल कर सकते हैं, इजीली विजिबल कर सकते हैं। अब हमारा क्या होता है इसके अंदर हम लोग देखते हैं कि सर मैग्निफिकेशन कितना होता है, बिकॉज उस टाइम में।
ठीक है। गौरव भारद्वाज बेटा बहुत जल्दी कॉमर्स वालों के लिए भी करवाएंगे, मैं बात करूंगा, टेंशन ना लो आप लोग, ठीक है। तो सबसे पहले देखिए हम लोग मैग्निफिकेशन की बात करते हैं इसके अंदर। तो मैग्निफिकेशन जो हमारा होता है ना, m इज इक्वल टू हमारा होता है बीटा अपॉन अल्फा। क्या होता है? बीटा अपॉन अल्फा हमारा होता है मैग्निफिकेशन की जब मैं बात करता हूं। ये हमारा क्या है सर? मैग्निफिकेशन। अब बीटा हमारा क्या होता है, अल्फा हमारा क्या होता है, तो इसको देख लीजिए। बीटा हमारा क्या होता है, अल्फा हमारा क्या होता है, इसकी मैं बात कर लेता हूं। तो बीटा का मतलब हुआ कि हमारी जो इमेज होती है, ठीक है, हमारी जो इमेज होती है उस इमेज के अंदर क्या हुआ कि हमारी जो इमेज होती है सर, उस इमेज जो बनती है हमारी, कब जो इमेज के थ्रू जो एंगल हमारी आंखों के ऊपर बनता है उसको हम लोग क्या बोल देते हैं, यानी कि जब इंस्ट्रूमेंट यूज किया जा रहा है, क्या किया जा रहा है, जब इंस्ट्रूमेंट को हम लोग यूज कर रहे हैं, जब एंगल बनता है वो होता है बीटा। और जब हमारी आंखों के ऊपर जो एंगल बन रहा है विदाउट किसी इंस्ट्रूमेंट के, वो हमारा क्या होगा, अल्फा। वो हमारा क्या होता है बेटा, अल्फा होता है। यानी कि सर विदाउट, सिंपल में सर, यस बेटा बिल्कुल, यानी कि ये हमारा क्या हुआ कि सर जब हमारा विदाउट इंस्ट्रूमेंट की मैं बात कर रहा हूं, किसकी बात कर रहा हूं, विदाउट इंस्ट्रूमेंट की बात कर रहा हूं। और उसके अलावा ये जो हमारा है, ये जो हमारा है ये होता है विद इंस्ट्रूमेंट। क्या होता है बेटा, ये होता है विद इंस्ट्रूमेंट। बोलो करेक्ट, दिमाग में बैठा या नहीं बैठा, दिमाग में बैठा या नहीं बैठा। यानी कि सर ये जो हमारी डिस्टेंस होगी ना, ये हमारी जो डिस्टेंस होगी, हार्दिक हेलो बेटा, अब मेरे को बताओ कि सर अगर मैं इस डिस्टेंस की बात कर रहा हूं तो इसका मतलब क्या हुआ कि सर वो ऑब्जेक्ट कहां रखा हुआ होगा, जो हमारी मिनिमम डिस्टेंस होती है उस पर रखा हुआ होगा ऑब्जेक्ट। और मिनिमम डिस्टेंस क्या बोल रहा हूं मैं, डी हम लोग बोल रहे हैं। क्या बोल रहे हैं, डी हम लोग बोल रहे हैं। और जब हम लोग इंस्ट्रूमेंट यूज कर रहे हैं तो यानी कि सर एक एग्जांपल हम लोग ले सकते हैं कि अगर एरोप्लेन जो मेरा है, एरोप्लेन जो मेरा है, जितना मैं उसको पास लेके आता जाऊंगा उतनी हाइट उसकी बढ़ती जाएगी, यानी कि सर एंगल बढ़ता जाएगा। और एरोप्लेन अगर मुझसे दूर है तो इसका मतलब क्या हुआ कि सर उसका एंगल उतना ही कम होगा, क्योंकि दूर से वो क्या होगा, छोटा दिखाई देगा, और जैसे जैसे वो पास आएगा वो इंक्रीज उसकी साइज होगी। बट एक्चुअली में जो उसकी साइज जैसे पहले थी वही साइज पहले भी जो थी वही अब रहने वाली होती है। क्या होती है, वही अब रहने वाली होती है। बोलो क्लियर है या नहीं है, क्लियर है। तो इसका मतलब क्या हुआ कि सर मैं बोलता हूं कि ये मेरी क्या है, मिनिमम डिस्टेंस, और ये जो मेरा एंगल बन रहा है बेटा ये बन रहा है अल्फा। ये हमारी क्या है, इसकी एच हाइट है। ये हमारा क्या होता है बेटा, ये मैंने मान लिया है कि ये हमारा क्या है, ऑब्जेक्ट है। क्या है, ऑब्जेक्ट है। तो इसको मैं मान लेता हूं हाइट ऑफ ऑब्जेक्ट यानी कि एच नॉट। ये कहां पे है सर, मिनिमम डिस्टेंस पे है, यानी कि जो हमारी जो रेज होंगी वो यहां से इसके ऊपर आएंगी, यहां से क्या होंगी, इसके ऊपर आएंगी, आई के ऊपर, तभी तो हमें चीजें दिखाई देगी। क्या है, कोई बात नहीं, ठीक है भाई, ठीक है। तो इसका मतलब क्या हुआ कि सर जो इस ऑब्जेक्ट के थ्रू हम लोगों को ये दिखाई दे रहा है, इसका मतलब क्या हुआ कि सर यहां से क्या होगा कि रे जो हमारी आई पे आएंगी वो किस एंगल पे आएंगी, अल्फा एंगल बना रही है। क्या कर रही है बेटा, अल्फा एंगल बना रही है। अगर अल्फा एंगल है, अगर अल्फा एंगल है तो सीधा सीधा इसका मतलब क्या हुआ कि सर मैं बोलूंगा कि अगर ये मेरा क्या दे रखा है, परपेंडिकुलर दे रखा है, ये मेरा क्या दे रखा है, बेस दे रखा है, तो ऐसा कौन सा थीटा होता है, कौन सा थीटा होता है जिसको हम लोग बोलते हैं कि सर वो हमारा क्या होता है, परपेंडिकुलर और उसके अलावा बेस के बीच में रिलेशनशिप शो करता है। जल्दी से मुझे बताओ, जल्दी से मुझे बताओ।
बोलो भाई, बोलो भाई, जल्दी से मुझे बताओ, जल्दी से मुझे बताओ कौन सा होगा। तो आप लोगों ने पढ़ा हुआ है कि सर हमारा होता है कि पंडित बद्री प्रसाद, पंडित बद्री प्रसाद हर हर भोले, पंडित बद्री प्रसाद हर हर बोले, यानी कि सर परपेंडिकुलर और बेस का रिलेशन सिर्फ और सिर्फ हमें बताता है टेन। कौन बताता है बेटा? टेन थीटा हम लोगों को बताता है। क्या करता है? टेन थीटा हम लोगों को बताता है। अगर आप लोगों को याद हो तो जब भी हम लोग स्मॉल एंगल्स की बात करते हैं, किसकी बात करते हैं बेटा? स्मॉल एंगल्स की बात करते हैं, तो उस टाइम पे हम लोग क्या लेते थे बेटा? हम लोग बोलते थे कि सर साइन जो थीटा होता है ये अप्रोक्सीमेटली इक्वल्स टू होता है थीटा के। बोलो करेक्ट है? अप्रोक्सीमेटली कितने होता है? क्या होता है? थीटा के। क्या होता है? थीटा के अप्रोक्सीमेटली इक्वल होता है। बोलो करेक्ट है नहीं? अगर ये थीटा के अप्रोक्सीमेटली करेक्ट होता है तो इसका मतलब क्या हुआ? इसका मतलब क्या हुआ? जल्दी से कोई मुझे बताएगा क्या हुआ इसका मतलब? जल्दी से कोई मुझे बताएगा क्या मतलब हुआ? कि सर इसका मतलब तो ये है कि जैसे हमारा साइन होता है वैसे ही इसके अंदर ये होगा। बोलो करेक्ट है नहीं? बोलो जैसे साइन होता है वैसे ही इसके अंदर ये होगा। बोलो करेक्ट है नहीं है? जल्दी से मुझे बताओ, होगा ना भाई? बोलो होगा या नहीं होगा? जल्दी से मुझे बताओ, होगा या नहीं होगा? जल्दी से बताओ, होगा या नहीं होगा? बोलो होगा या नहीं होगा? अगर ये होगा तो मेरे को कोई चीज, एक छोटी सी चीज बताएगा कि सर ये जैसे हम लोग इसके अंदर करते हैं, यस सर होगा, होगा भाई, सब लोग बिल्कुल सही है, सब लोग कह रहे हो सर होगा। अगर ये होगा बेटा तो यहां से मुझे बताइए कि सर इसी तरीके से अगर ये होता है तो मैं टेन को भी लिख सकता हूं। बोलो लिख सकता हूं नहीं लिख सकता? बोलो बिल्कुल गुरुजी लिख सकते हो। यहां पे क्या लिख सकते हो कि सर हमारा जो टेन बीटा है वो इक्वल्स टू होगा टेन बीटा के, और हमारा अल्फा है वो किसके इक्वल होगा? टेन अल्फा के। यानी कि सर ये जो एम है इसको मैं लिख सकता हूं टेन बीटा अपॉन में क्या लिख सकता हूं बेटा? टेन अल्फा। बोलो करेक्ट है नहीं? बोलो करेक्ट है नहीं है भाई? बोलो करेक्ट है, लिख सकता हूं। अगर इसको मैं इस तरीके से लिख सकता हूं तो क्या मैं यहां से वैल्यू नहीं निकाल सकता? क्या मैं इसकी वैल्यू नहीं निकाल सकता? मेरे को कोई बताएगा कि सर ये अगर मैं यहां से अल्फा निकालता हूं और हमारी जो ये डिस्टेंस है, देखो इसके अंदर जो साइन कन्वेंशन होता है ना उसका बहुत इंपॉर्टेंट रोल होता है। कैसे? देखो यहां से अगर इसके ऊपर लाइट गिर रही है तो एक चीज मुझे बताओ इसकी डायरेक्शन क्या है सर? इस तरफ। हम लोग जो वैल्यू कैलकुलेट कर रहे हैं वो किस तरफ है? इस तरफ। यानी कि सर ये जो हमारी डिस्टेंस है वो क्या होगी? माइनस। क्या होगी? माइनस। यानी कि सर टेन अल्फा हमारा क्या हो जाएगा बेटा? टेन अल्फा क्या हो जाएगा? परपेंडिकुलर। और परपेंडिकुलर बोलोगे कि सर ये पॉजिटिव क्यों लिया? किसी के दिमाग में आया कि मैंने ये पॉजिटिव एच नॉट क्यों लिखा है? बोलो पॉजिटिव क्यों नहीं लिखा है? जल्दी बताओ, क्या मैंने ये पॉजिटिव जो लिखा है ये क्यों लिखा है एच नॉट? जल्दी से कोई मुझे बताएगा कि भाई टेन अल्फा की वैल्यू क्या आ जाएगी यहां से? टेन अल्फा जो हमारा आ गया है वो हमारा आ गया यहां से एच नॉट अपॉन में आ गया भाई माइनस डी, बोलो करेक्ट है। एच नॉट माइनस डी हमारा आ गया है, बोलो भाई करेक्ट है या नहीं, जल्दी से मुझे बताओ। आप पूछो कि क्यों आया, क्यों आया, क्योंकि अगर आप लोगों को याद हो, नितिन राव हेलो बेटा, अगर या आप लोगों को याद हो तो मैं एक चीज बोलता हूं कि जब भी हम लोग किसी ऑब्जेक्ट की हाइट लेंगे और अगर वो हमारा जो प्रिंसिपल एक्सिस है उससे ऊपर की तरफ है तो उसको हम लोग लेंगे पॉजिटिव। हम लोग क्या लेते हैं, उसको लेते हैं पॉजिटिव। याद रखना जब साइन कन्वेंशन पड़ा हुआ है, ठीक है, ठीक है भाई। तो इसका मतलब क्या हुआ कि सर वो हमारा क्या होगा, ऊपर की तरफ होगा तो पॉजिटिव, इसलिए मैंने इसको क्या लिया, पॉजिटिव। अब भाई टेन बीटा की बात करता हूं। अब मैंने क्या बोला कि सर अब मैंने यूज कर लिया है optical instrument, और अब मैं जो यहां पे ये एंगल बन रहा है ये हमारा क्या है, बीटा है, ये हमारा क्या है, बीटा है। और इसकी जो ये हाइट है अब क्या है, अब भी हाइट सेम रहेगी, एच नॉट ही रहेगी और एच नॉट यहां भी रहेगी। क्यों? क्योंकि सर ऑब्जेक्ट है उसकी original side, object is above the axis. बिल्कुल बेटा, बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, अल्फा की हाइट है, ऐसे नहीं होता बेटा, अल्फा की हाइट नहीं होगी। ये हमारी हाइट इसलिए है क्योंकि हमारी जो प्रिंसिपल एक्सिस है, जो हमारी एक्सिस है उससे ऊपर की तरफ है तो ये पॉजिटिव होगा, इससे नीचे की तरफ होगा तो माइनस होगा। बोलो करेक्ट है नहीं, जल्दी मुझे बताओ, जल्दी बताओ, करेक्ट है। अब बात आती है जो सबसे इंपॉर्टेंट, वो देखो यहाँ पे कि सर अब क्या हुआ कि मैं बोलता हूं कि बीटा मैं देख रहा हूं, और बीटा अगर मैं देख रहा हूं तो सीधा सीधा एक चीज दिमाग में लेके आना कि सर एच हाइट चाहे पहले जितनी भी थी कितनी भी हो, हम लोग ये बोलेंगे कि अगर ये दूर था तो हमारी दूर है तो दूर की वजह से क्या होगा, एंगल ज्यादा होगा, और पास आएगा तो भी एंगल उतना ही रहेगा। बोलो रहेगा या नहीं रहेगा, क्योंकि इसको एक्सटेंड ही तो किया है, है ना भाई, यही तो किया है, इसको एक्सटेंड ही तो किया है। अगर इसको किया है तो इसका मतलब क्या हुआ कि सर ये भी हमारी जो यहां से लाइट गिर रही है उसके अपोजिट डायरेक्शन में, यानी कि ये हमारा क्या हो जाएगा, माइनस यू हो जाएगा, और ये हमारी क्या है, एच नॉट है। यानी कि सर हमारा टेन बीटा क्या हो जाएगा बेटा, टेन बीटा जो हमारा हो जाएगा वो हो जाएगा H naught divided by minus U. बोलो करेक्ट है। और ये यू कौन सा लिया है अगर याद हो तो इसको मैं ले रहा हूं आई की तरफ का, क्योंकि ये आंख की तरफ का एंगल है। ये क्या है बेटा, आंख की तरफ का एंगल है, इसलिए मैंने क्या लिया है, यूई मैंने इसको ले लिया है। क्या ले लिया है, यूई मैंने इसको ले लिया है। बोलो करेक्ट है। अगर करेक्ट है भाई मेरे तो अब यहां से देखो क्या हुआ सर, ये हमारे पास आ गया है तो इसको यहां लिख दीजिए, क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा H naught divided by minus U E into में हो जाएगा बेटा, इसको उल्टा कर देंगे तो ये क्या हो जाएगा, माइनस डी अपॉन में क्या हो जाएगा भाई, एच नॉट। तो एच नॉट से एच डॉट कैंसिल, माइनस से माइनस कैंसिल, यानी गुरुजी ये बन जाएगा डी अपॉन यू ई। बोलो करेक्ट हुआ या नहीं हुआ, जल्दी बताओ कितना बन गया है, यू अपॉन में वो डी अपॉन में यू ई, डी अपॉन में क्या हो गया है, यू ई हमारा हो गया है। ठीक है भाई, डी अपॉन में क्या हो गया है, यू ई हमारा हो गया है।
बोलो हो गया है, करेक्ट मान गए? बोलो माना या नहीं माना कि डी अपॉन में यू ई हमारा हो गया है, हो गया ना भाई, हो गया। अगर ये हो गया है तो अब बात आती है कि सर ये तो हमने देख लिया कि इसके मैग्निफिकेशन की वैल्यू क्या आएगी सर, मिनिमम डिस्टेंस अपॉन में जो ऑब्जेक्ट जितनी दूरी पर रखा हुआ है उसके, ठीक है, ठीक है। अब मेरे को एक चीज बताओ कि मान लीजिए मैं आपको एक चीज बोलता हूं कि हमारा जो ऑब्जेक्ट है, हमारा जो ऑब्जेक्ट है वो हमारा जो इसकी इमेज बन रही है, देखो दो केसेस ले रहा हूं, दोनों केसेस को देख लेना, दोनों केसेस आगे इंपॉर्टेंट है। कि मैं बोलता हूं सर हमारा जो इमेज जो बन रही है वो बन रही है डी के ऊपर, क्या है, डी के ऊपर अगर इमेज बन रही है, अगर डी के ऊपर इमेज बन रही है तो इसका मतलब क्या हुआ कि sir v is equal to क्या हो जाएगा माइनस डी, और u is equal to क्या हो जाएगा माइनस यू ई। बोलो करेक्ट है, बोलो करेक्ट है नहीं है। और f is equal to क्या हो जाएगा एफ ई। बोलो करेक्ट है या नहीं है, जल्दी से मुझे बताओ, जल्दी बताओ, बोलो करेक्ट है। अगर ये है तो अब मेरे को एक चीज बता दोगे थोड़ा सा, अगर थोड़ा सा बचा दोगे तो काम हो जाएगा। कैसे, देखो यहां से बोलता हूं कि आप लोगों को अगर मिरर इक्वेशन पता है तो f upon F E is equal to क्या हो जाएगा भाई, वन अपॉन वी माइनस क्या होता है वन अपॉन यू। बोलो करेक्ट है नहीं है, जल्दी बताओ, बोलो करेक्ट है, बोलो भाई करेक्ट है नहीं है। अगर ये करेक्ट है तो देखो भाई यहां पे रखो, ये क्या हो जाएगा वन अपॉन एफ ई तो है ही है, one upon F E is equal to क्या हो जाएगा वन अपॉन वी, यानी कि सर क्या हो जाएगा वन अपॉन वी का मतलब minus one upon minus D, और यहाँ पे क्या हो जाएगा माइनस है माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, यानी कि वन अपॉन यू ई, क्या हो जाएगा वन अपॉन यू ई। बोलो करेक्ट है। अंकुश चौधरी हेलो बेटा, हेलो बेटा, ठीक है। अब सबसे पहले देखो यहाँ पे कि सर अगर मैं यहाँ देखता हूँ one upon one upon U E की वैल्यू देखता हूँ तो क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा sir one upon F E plus में हो जाएगा वन अपॉन डी। बोलो करेक्ट है। अगर ये सौरभ शर्मा हेलो बेटा, तो ये हमारे पास आ गई है। अगर ये मेरे पास आ गई है तो क्या मैं यहां से वन अपॉन जो डी है, वन अपॉन जो डी है, अगर इसको मैं बाहर ले लेता हूं तो बताओ क्या होगा भाई, वन अपॉन यू ई है और इसका मतलब क्या हुआ, या तो आप लोग देखो कैसे कर सकते हो सर, वन अपॉन यू ई की वैल्यू इसमें रख दो, इसको इक्वेशन नंबर वन दे दो, तो यहां पे रखोगे तो क्या हो जाएगा, देखो m इज इक्वल टू क्या हो जाएगा इस केस में सर, d अपॉन में क्या है यू ई, तो यहां से क्या बन जाएगा d, और क्या हो जाएगा अंदर one upon F E plus में हो जाएगा वन अपॉन डी। मल्टीप्लाई कर दो इसको डी को अंदर, डी को क्या करो मल्टीप्लाई कर दो। प्रभुनाथ चौरसिया हेलो बेटा, जैसे डी को क्या करो मल्टीप्लाई कर दो अंदर, डी को क्या करो बेटा मल्टीप्लाई कर दो अंदर। अगर मल्टीप्लाई करते हो ना तो क्या हो जाएगा, देखो डी को लिखोगे तो ये हो जाएगा सर सीधा सीधा वन प्लस डी अपॉन में हो जाएगा एफ ई। बोलो करेक्ट है या नहीं है, जल्दी से मुझे बताओ, बोलो है या नहीं है? ये हमारा किसके लिए हो गया बेटा, एम ई हमारा हो गया, एम ई हमारा हो गया एक sir one plus D upon F E. बोलो करेक्ट है, जल्दी बताओ यार। देखो एक एक चीज मैं आप लोगों को करवा रहा हूं जिससे क्या है आप लोगों को बेनिफिट हो यार। मेन जो मेरा मकसद है ना वो सिर्फ इतना सा है कि आप लोगों को बेनिफिट हो, आप लोग इजीली चीजों को सीखें और बेहतरीन ढंग से चीजों को कर पाएं, बस। और इसी तरीके से अगर इसको इनफाइनाइट पे ले जाते हो तो हमारा ये क्या हो जाएगा, जल्दी से मुझे बताओ। अगर इनफाइनाइट पे ले जाते हो, अगर इसको इनफाइनाइट पे ले जाते हो यानी कि सर इनफाइनाइट पे इमेज बन रही है तो सेकंड केस है, क्या है केस सेकंड, केस सेकंड है भाई, क्या है केस सेकंड। अगर केस सेकंड है तो जल्दी बताओ क्या होगा। इनफाइनाइट पे अगर इमेज बन रही है तो जल्दी मुझे बताओ, इनफाइनाइट पे अगर बन रही है तो जल्दी बता दोगे इनफाइनाइट पे बन रही है। अगर इनफाइनाइट पे बन रही है तो आप लोगों को पता है कि सर अगर ये मिरर इक्वेशन है तो इसके अंदर भाई v की वैल्यू क्या हो जाएगी माइनस इनफाइनाइट, और u की वैल्यू क्या हो जाएगी माइनस यू ई। बोलो करेक्ट है। अगर इनफाइनाइट का केस है तो, अगर इनफाइनाइट का केस है तो क्या हो जाएगा, यहां से सीधा सीधा देखो मैं इसी के अंदर लिख रहा हूं, वन अपॉन वी करोगे तो इनफाइनाइट जीरो और जीरो हो जाएगा तो यानी कि one upon F E is equal to क्या हो जाएगा भाई वन अपॉन यू ई। और यहां से एम ई कितना आ जाएगा, एम ई आ जाएगा भाई डी अपॉन एफ ई करो, यू ई करोगे तो डी अपॉन आ जाएगा एफ ई। बस ये दोनों के दोनों वैल्यू याद रखना कि सर अगर मैं इनफाइनाइट पे बात करता हूं तो ये हमारा आ जाता है डी अपॉन में एफ या डी अपॉन में एफ ई, क्या हो जाता है डी अपॉन में एफ ई हमारा हो जाता है। बोलो simple microscope क्लियर है नहीं है? देखो एक एक चीज मैंने बता दिया इसके अंदर करके, तो मुझे बताओ क्या simple microscope क्लियर है नहीं है? जल्दी से बताओ क्या क्लियर है नहीं है simple microscope. बोलो भाई क्लियर है नहीं है microscope, simple microscope. अगर ये क्लियर है ना तो फिर आगे ज्यादा दिक्कत नहीं आने वाली है। जो कंपाउंड होगा ना उसके अंदर मैं ज्यादा दिक्कत नहीं आने दूंगा, क्योंकि ये इंपॉर्टेंट चीज है यार, यही इसका बेस है कंपाउंड की। अगर मैं बात करता हूं तो कंपाउंड का बेस ही यही है। अगर ये क्लियर है तो कंपाउंड अपने आप क्लियर है। क्या है, कंपाउंड अपने आप क्लियर हो जाएगा अगर ये क्लियर है तो, कोई दिक्कत की बात नहीं है, कोई दिक्कत की बात नहीं है। अगर कंपाउंड क्लियर है तो ये अपने आप क्लियर हो जाएगा। जल्दी मुझे बताओ, जल्दी बताओ, ये अगर क्लियर है कंपाउंड अपने आप सेट। सर प्लीज रिपीट। बेटा रिपीट के लिए तो एक बार आपको देखना पड़ेगा, एक बार थोड़ा सा देखना पड़ेगा, क्योंकि आपको पता है देखो वन आवर है और इसके अंदर मुझे तीनों अगर टॉपिक समझाने हैं तो इसका मतलब क्या है कि रिपीट में अपन वो नहीं कर सकते। आप लोग क्या करिएगा, जैसे ही क्लास कंसेप्ट से करो सर, बेटा कंसेप्ट से ही तो कराइए, <laughs> कंसेप्ट से ही तो कराए और किससे करूं? <laughs> ये कंसेप्ट से ही तो किया है सारा आप लोगों के लिए भाई, आपको समझ में आ जाए इसलिए तो मैंने कंसेप्ट से किया है, नहीं तो मुझे तो सीधा वैल्यू याद थी कि M E is equal to क्या होता है, one plus D upon F E होता है। अगर डी पे बन रहा है और इनफाइनाइट पे बन रहा है तो सीधा सीधा डी अपॉन एफ ई हो जाएगा, बस वो तो मुझे सीधा सीधा याद है इसकी वैल्यूज तो।
ठीक है, सीधा सीधा ही याद है। बोलो करेक्ट है, बोलो करेक्ट है नहीं है, जल्दी से मुझे बताओ करेक्ट है या नहीं है, जल्दी बताओ भाई। अगर ये करेक्ट है कंपाउंड पे चलें, चलें कंपाउंड के ऊपर, तो चलिए आ जाइए कंपाउंड को देखते हैं और कंपाउंड को जानते हैं कि सर कंपाउंड क्या कहता है। तो कंपाउंड के पास चलते हैं और कंपाउंड भाई साहब को जानने की कोशिश करते हैं। इसके अंदर क्या होता है बेटा, हम लोग दो लेंसेज को यूज करते हैं, एक होता है ऑब्जेक्टिव लेंस, एक होता है आई लेंस। आई की तरफ जो होता है वो आई लेंस और ऑब्जेक्ट की तरफ जो होता है उसको बोलते हैं ऑब्जेक्टिव लेंस। याद रखना ये चीज। मान लीजिए ये मेरा क्या है, ऑब्जेक्ट है ए बी, ए बी मेरा क्या है, ऑब्जेक्ट है। अब आपको पता है, मैंने आपको सिखा रखा है कि अब जब भी हमारे पास कोई ऑब्जेक्ट होगा सर इसका डेरिवेशन आ सकता है। बेटा आ सकता है, इसलिए ही तो मैं करा रहा हूं। अगर आप लोगों ने देखा हो CBSE का सैंपल पेपर, उसके अंदर कंपाउंड भी पूछा गया था, यह इंपॉर्टेंट है CBSE के हिसाब से, CBSE के सैंपल पेपर के अंदर ये आया हुआ है, इसका न्यूमेरिकल भी पूछा गया है, न्यूमेरिकल कल की क्लास में करने वाले हो। और एक चीज याद रखना, कल की क्लास है इसकी क्रैश कोर्स की, ये दो से तीन बजे होगी, क्लास दो से तीन बजे होगी। और उसके अलावा जो अपना उड़ान सीरीज है, उड़ान सीरीज जो है ना बेटा, वो होगी सात से नौ बजे, उड़ान सीरीज। यानी कि देख लो, मैं आप लोगों का ये भी नहीं छुड़वा रहा हूं और उड़ान सीरीज का मजा भी आप लोग ले पाओगे। सर स्कूल वाले प्रैक्टिकल में कितने दे देते हैं? बेटा सारे ही दे देते हैं ना यार, ये स्कूल के प्रैक्टिकल में नहीं आएगा, टेंशन ना लो, इतना बड़ा नहीं देते हैं वो, सीधा सिंपल पूछ लेंगे आपसे डेरिवेशन, इससे ज़्यादा कुछ नहीं कराएंगे। जो ज़्यादातर पूछा जाता है वो पोलराइजर के बारे में पूछा जाता है, या आप लोगों से पूछा जाता है जो आप लोग रिफ्रैक्टिव इंडेक्स निकालते हो उसकी बात की जाती है बस मोस्टली। ठीक है, तो सबसे पहले देखिए भाई कंपाउंड की बात है तो हमने क्या किया सर, ये ए बी एक ऑब्जेक्ट लिया, क्या लिया बेटा, ये ए बी क्या है बेटा, यहाँ पे एक ऑब्जेक्ट है, ए बी क्या है, ऑब्जेक्ट है। ऑब्जेक्ट से मैंने क्या करा, दो लाइन को इंसिडेंट कराया। अब दो लाइन है तो एक चीज बताइए, यहां से यहां पे आएगी तो सर इसका मतलब क्या हुआ कि यहां पे मीडियम चेंज है, और मीडियम जब चेंज होता है ना, क्या होता है बेटा, जब मीडियम चेंज होता है ना तो इसका मतलब क्या हुआ कि सर ये लाइन भी क्या करेगी, बेंड करेगी, और बेंड करेगी तो ये सीधा इस तरफ आएगी, और ये हमारा क्या है, इसके सेंटर से निकल रहा है, सेंटर का मतलब क्या हुआ, सीधा सीधा ये निकल जाएगा। क्या होगा, सीधा सीधा ये हमारा निकल जाएगा और सीधा जाएगा तो ये एक दूसरे को यहाँ पे काटेंगे, ये क्या करेंगे, यहाँ पे क्रॉस करेंगे। अब ये क्रॉस जो करेगा ना, ये ए बी की क्या होगी बेटा, इमेज होगी, ए डैश बी डैश क्या है यहाँ पे, image of A B, image of A B है, ए बी की क्या है, इमेज है। अगर मैं इसकी बात करूं तो क्या है, image of A B, A B की क्या है, ये इमेज है, ए डैश बी डैश, और ये क्या है, जो ये हमारा है इसका जस्ट अपोजिट उल्टा हमारा ये आया है, इसका क्या है, उल्टा जस्ट हमारा आया है। ये तो स्कूल वालों पे डिपेंड करता है ना। हाँ बेटा बिल्कुल सही। तो अब देखो यहां से क्या हुआ, यहां से देखो कि सर अगर मैं यहां से देखूं तो ये क्या कर रही है बेटा, इसके लिए अब ऑब्जेक्ट का काम कर रही है, ये क्या कर रही है, इसके लिए ऑब्जेक्ट का काम कर रही है, यानी कि सर दो लाइन में वापस इससे निकालूंगा और जो दोनों लाइन निकलेंगी उनको आगे जाके हम लोग मिलाएंगे, और ये ए डैश बी डैश हमारा क्या आ जाएगा, फाइनल इमेज आ जाएगा। ए डैश बी डैश क्या होता है, इसका फाइनल इमेज आ जाता है। क्या होता है, ए डैश बी डैश क्या होता है, इसका फाइनल इमेज आप लोगों का आ जाता है। याद रखिएगा क्या होता है, फाइनल इमेज आप लोगों का ये होता है, करेक्ट है।
करेक्ट है नहीं? यानी कि सर इसमें क्या हुआ कि एक तो मैंने ऑब्जेक्ट लिया है ए बी, अब वो क्या कर रहा है दूसरे वाले, विनिशा हेलो बेटा, तो इसके अंदर क्या हुआ कि ए बी हमारा क्या है सर, ऑब्जेक्ट है। अगर ये ए बी ऑब्जेक्ट है तो इसके थ्रू जो इमेज पहले फॉर्म हो रही है वो हो रही है ए डैश बी डैश, और उसके बाद में जो ये इमेज है ये क्या कर रही है, इसके लिए ऑब्जेक्ट का काम कर रही है। क्या कर रही है बेटा, इसके लिए, इसके लिए क्या है बेटा, ये ऑब्जेक्ट का काम कर रही है। और अगर ये ऑब्जेक्ट का काम कर रही है तो इससे जो फाइनल इसकी जो इमेज आएगी वो आएगी ए डैश बी डैश, क्योंकि अगर हम लोग देखें तो ये आगे कहीं भी लाइन मिलने वाली नहीं है। बुक में आप लोगों को जो मिलेगा वो इस तरीके से भी मिल सकता है, ये इस तरीके से ग्राफ बना हुआ और यहां से एक सीधी लाइन, तो ये एक दूसरे को कभी भी क्रॉस नहीं करेंगे। याद रखना ये कभी भी एक दूसरे को क्रॉस नहीं करते, क्योंकि पैरेलल लाइन्स है और पैरेलल लाइन्स कभी भी एक दूसरे को क्रॉस नहीं करेंगे। यानी कि सर अगर मैं यहां से बात करूंगा तो मेरी इमेज फॉर्म्ड नहीं होगी, इमेज फॉर्म नहीं होगी, तो इसलिए हम लोग क्या करते हैं, एक वर्चुअल इमेज निकाल लेते हैं। और वर्चुअल कैसे निकालेंगे सर, इसके पीछे की तरफ इन लाइन को भेज देंगे और जहां पे ये मिल जाएगा वो इसकी क्या हो जाएगी, फाइनल इमेज बन जाएगी। क्या होगी, फाइनल इमेज बन जाएगी। ठीक है, आप लोगों को अगर किसी को पढ़ना है इसके बारे में डिटेल में तो आप लोग जाइएगा adda247 school की जो प्लेलिस्ट है वहां पे सर्च कर लो, इसके बारे में बहुत डेप्थ में मैंने पढ़ा रखा है, बहुत डेप्थ में, एक एक लेक्चर के अंदर यार मैंने एक एक ये इक्विपमेंट यूज किया है, तो उसके अंदर तो मैंने आप लोगों को इतनी बेहतरीन ढंग से समझाया ना जिसकी कोई हद नहीं है। तो आप लोग देख लीजिएगा, अगर आप लोगों को उसके अंदर भी देखना हो, बहुत ज्यादा डेप्थ के अंदर जाना हो तो वहां पर देख सकते हो। ठीक है, तो चलिए देखते हैं। तो सबसे पहले हमारा काम क्या है sir, m is equal to क्या होता है बेटा, m is equal to होता है tan beta upon tan alpha। बोलो करेक्ट है, tan beta upon tan alpha अभी अभी सिखा दिया है मैंने। अगर ये करेक्ट है तो इसका मतलब क्या हुआ सर, मेरे लिए जो टास्क है वो है tan अल्फा निकालना और tan बीटा निकालना, tan बीटा निकालना। तो भाई मेरे tan अल्फा की मैं बात करता हूं, देखो tan अल्फा निकालना और tan बीटा हमारे लिए निकालना, यही मेरा क्या है सबसे बड़ा टास्क है। बोलो करेक्ट है नहीं है, जल्दी से मुझे बताओ, यही हमारा क्या है सबसे बड़ा टास्क हमारे लिए है। अब मेरे को एक चीज बताओ कि सर अगर मैं यहां देखता हूं, अगर मैं tan अल्फा की बात करता हूं तो मान लीजिए सर ये हमारी फाइनल इमेज है, तो मैं मान लेता हूं कि ये फाइनल इमेज का ये ए डैश बी डैश जो है ना ये यहाँ पे है, और इससे जो ये इमेज बनेगी वो यहाँ पे बनेगी। ये हमारा क्या है, ये एंगल है अल्फा, क्योंकि भाई हम लोग क्या लेते हैं सर, मिनिमम डिस्टेंस पे तो देखते हैं ना सर, भाई क्या करते हैं मिनिमम डिस्टेंस पे तो आप लोग देखते हो, ये क्या है मिनिमम डिस्टेंस है, क्योंकि ये देखिए क्या लिखा हुआ है, ये है डी, और डी का मतलब क्या होता है मिनिमम डिस्टेंस, मिनिमम डिस्टेंस ही तो होता है ना भाई, जिसको हम लोग बोलते हैं अल्फा। बोलो बोलते हैं या नहीं बोलते हैं? अल्फा क्या होता है सर, मिनिमम डिस्टेंस। अल्फा क्या होता है बेटा, मिनिमम डिस्टेंस की मैं बात कर रहा हूं। मिनिमम का मतलब क्या हुआ सर, विदाउट हम लोग क्या कर रहे हैं इंस्ट्रूमेंट के देख रहे हैं, यानी कि सर ये हमारा जो है ना ये इमेज जो है इसको अगर मैं विदाउट देखता हूं तो हमारा ये बनेगा। अगर ये बढ़ता है तो tan alpha is equal to क्या हो जाता है बेटा, tan alpha is equal to हो जाएगा यहां से सर ये हो जाएगा हमारी हाइट, यानी कि A dash B dash A dash B dash और अपॉन में क्या हो जाएगा बेटा बी डैश और सी टू, क्या हो जाएगा बी डबल डैश और सी टू। बोलो करेक्ट है या नहीं है, जल्दी से मुझे बताओ करेक्ट है नहीं है, बोलो करेक्ट है नहीं है। रॉक राज हेलो बेटा, अगर ये करेक्ट है तो यहां से देखो, अब मैं बोलता हूं कि सर ये जो ए डैश बी डैश है एक्चुअली में ये ओरिजिनल इमेज के बराबर होगी या नहीं होगी? बोला सर बिल्कुल होगी, क्योंकि भाई ए डैश बी डैश क्या होगी, actual image. Sir crash course कब से स्टार्ट हुआ था और कब तक है डेट बता दीजिए बेटा। ये जो क्रैश कोर्स स्टार्ट हुआ है इसका आज सेवंथ पार्ट है, सेवंथ क्लास है आज इसकी, इससे पहले की छह क्लासेज हो चुकी है, आप लोग देख लीजिएगा, कोई दिक्कत की बात नहीं है, आप लोग देख लीजिए वहां पे, उसको कोई दिक्कत की बात नहीं है, इजीली आप लोग देख पाओगे। बोलो करेक्ट है नहीं, जल्दी से बताओ अगर करेक्ट है। अब मेरे को बताओ कि सर ये ए डैश बी डैश का इक्वल होगा नहीं होगा? बोला बिल्कुल होगा गुरुजी। तो ये क्या हो जाएगा ए बी अपॉन में क्या हो जाएगा बेटा, ये हो जाएगा B double dash C two. बोलो करेक्ट है नहीं है। ये हमारा क्या हो जाएगा टेन अल्फा। अब टेन बीटा क्या होता है अगर आप लोगों को याद हो तो सर टेन बीटा होता है हमारी फाइनल इमेज जो बन रही है, और फाइनल इमेज कहां बन रही है बेटा, अगर इसको देखते हो आप लोग फाइनल इमेज को तो क्या बन रहा है सर, इसके फाइनल इमेज के लिए जो बनेगा वो हमारा बनेगा, अगर इसकी फाइनल इमेज की बात करते हो तो देखो क्या हुआ सर, फाइनल इमेज का मतलब क्या हुआ, यहां से यहां तक का, तो ये क्या हो जाएगा ए डबल डैश और वो बी डबल डैश और ए डबल डैश, ये क्या हो जाएगा इसका एच, ये क्या हो जाएगा बेटा इसका एच, यानी कि सर ये हो जाएगा A double dash B double dash और अपॉन में क्या हो जाएगा भाई इसका ये बी डबल डैश से सी, बी डबल डैश से सी टू। बोलो करेक्ट है नहीं है, इतना इतना करेक्ट है नहीं है, बोलो करेक्ट है नहीं है, जल्दी से मुझे बताओ, क्योंकि एक एक चीज पे काम करा रहा हूं, एक एक चीज पे। बोलो करेक्ट है, अगर करेक्ट है तो रख दो भाई वैल्यूज को, क्या हो गई टेन अल्फा की वैल्यू क्या हो गई A B upon tan alpha की वैल्यू हो गई और टेन बीटा की वैल्यू हो गई। टेन बीटा क्या कह रहा है A dash A double dash B double dash B double dash C two, क्या है भाई यहाँ पे एम रखो और ये क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा A double dash B double dash upon में क्या हो जाएगा B double dash C two. बोलो करेक्ट है। इनटू मैं करता हूं बेटा टेन अल्फा, क्या है टेन अल्फा, और टेन अल्फा अपने आप में क्या है, टेन अल्फा अपने आप में अपने आप में क्या है सर, टेन अल्फा है ए बी अपॉन में B double dash C two, A B upon में क्या है B double dash C two. बोलो करेक्ट है या नहीं है, जल्दी से बताओ। ए डबल डैश ये है ए बी अपॉन में B double dash C two, बोलो है या नहीं है। अगर है तो इसका मतलब क्या हुआ सर, जस्ट इसका अपोजिट हो जाएगा, उल्टा हो जाएगा, क्या बन जाएगा ये, और अपॉन में क्या हो जाएगा बेटा ए बी। बोलो करेक्ट है नहीं है, जल्दी से मुझे बताओ। ए बी हो गया, ए बी हुआ, अगर ये ए बी हो गया है तो यहां से देखो क्या हुआ सर, इससे ये कैंसिल आउट, यानी कि सीधा सीधा क्या हो जाएगा एम इज इक्वल टू हो जाएगा A dash B double dash upon में क्या हो जाएगा ए बी। बोलो सर अब दिमाग खराब, क्योंकि ए बी के बाद में जो इसकी इमेज बन रही है, ए बी के बाद में अगर इसकी इमेज बन रही है भाई वो बन रही है ए डैश बी डैश, बोलो है नहीं सर। ए बी अगर मैं ऑब्जेक्ट ले रहा हूं, देखो ये तो पूरी कहानी उल्टी हो गई सर, ये तो अगर मैं ए बी में अगर ऑब्जेक्ट लेता हूं तो इसकी इमेज बननी चाहिए ए डैश बी डैश, ये तो A double dash B double dash हो रही है, यानी कि फाइनल इमेज, और फाइनल इमेज बन रही है तो इसका मतलब क्या हुआ सर, मुझे कुछ ना कुछ ऐसा करना पड़ेगा जिससे मैं इनको लिंक करा सकूं। क्या कर सकूं, जिनको क्या कर सकूं मैं, जिससे मैं इनको लिंक करा सकूं, ये मुझे करना पड़ेगा। बोलो करना पड़ेगा या नहीं करना पड़ेगा? बोला गुरुजी बिल्कुल करना पड़ेगा। अगर करना पड़ता है तो क्या करना पड़ेगा, उसके पीछे एक रीजन ये है कि सर मैं क्या करता हूं, इसको ऊपर नीचे मल्टीप्लाई कर देता हूं ए डैश बी डैश से, और अपॉन में क्या कर देता हूं बेटा ए डैश और बी डैश। बोलो करेक्ट है? अगर ये करेक्ट है तो मैं इसको सिस्टमेटिक लिख देता हूं। क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा A double dash B double dash और ये हो जाएगा ए डैश और बी डैश, और यहां पे क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा इनटू में ए डैश बी डैश और अपॉन में क्या हो जाएगा ए बी। बोलो करेक्ट है नहीं है, जल्दी से मुझे बताओ। बोलो भाई करेक्ट है नहीं है, जल्दी से मुझे बता दो, ये होगा या नहीं होगा, जल्दी से मुझे बता दो। बोलो करेक्ट है नहीं है, जल्दी बताओ, क्योंकि अगर आप लोगों को याद हो तो अब ये क्या बन रहा है सर, ये बनेगा यू, क्योंकि ए बी अपॉन में क्या है ए डैश बी डैश है, यानी कि अगर ए बी ऑब्जेक्ट है तो ए डैश बी डैश क्या है, उसकी इमेज है। अगर ए डैश बी डैश अगर इमेज है तो उसकी फाइनल इमेज क्या बन रही है, A double dash B double dash, क्योंकि ए डैश बी डैश भी क्या कर रहा है, इसके लिए ऑब्जेक्ट का काम कर रहा है। ये क्या कर रहा है, इसके लिए क्या कर रहा है बेटा, ऑब्जेक्ट का काम कर रहा है। ये क्या कर रहा है, इसके लिए ऑब्जेक्ट का काम कर रहा है। बोलो करेक्ट है या नहीं है, जल्दी से मुझे बताओ। इसके लिए क्या कर रहा है, ऑब्जेक्ट का काम कर रहा है। अगर इसके लिए ऑब्जेक्ट का काम कर रहा है, यानी कि सर मैं इसको बोल सकता हूं कि ये हमारा जो बन रहा है, देखो ये है ऑब्जेक्टिव लेंस, क्या बेटा ये है हमारा ऑब्जेक्टिव लेंस, और ये हमारा क्या होता है आई लेंस। यानी कि सर आई के लिए ये ऑब्जेक्ट है और ये क्या है इसकी फाइनल इमेज। बोलो करेक्ट है नहीं है, जल्दी बताओ। ये ऑब्जेक्ट है, ये क्या है इसकी फाइनल इमेज। बोलो ठीक है। उसी तरीके से अगर मैं इसकी बात करता हूं तो ये इसका ऑब्जेक्ट और ये इसकी फाइनल इमेज। बोलो है नहीं है। यानी कि सर मैं इसको बोल सकता हूं, इसको मैं बोल सकता हूं एम ई, इसको मैं बोल सकता हूं, देखो भाई ये किसके लिए है, एम नॉट क्या है, इसको मैं बोल सकता हूं एम नॉट और इनटू में मैं इसको बोल सकता हूं एम ई। बोलो करेक्ट नहीं है। ये हमारा एम हो जाएगा, ये हमारा क्या हो जाएगा बेटा एम हो जाएगा। एम इज इक्वल टू क्या हो जाएगा एम ई और इनटू में एम नॉट। बोलो करेक्ट है या नहीं है, जल्दी बताओ भाई, जल्दी बताओ, जल्दी से बताओ भाई। अगर ये करेक्ट है तो फिर बताओ, फिर समझ में सारी चीज आ जाएगी। बोलो भाई, बोलो भाई, बोलो जल्दी, बोलो जल्दी, बोलो है या नहीं है। अगर ये याद हो गया है तो भाई अब थोड़ा सा दिमाग लगा लो, एम नॉट और एम ई। अब आपको याद हो तो एम ई तो मैं करवा चुका हूं, बोलो एम ई करवा के आया हूं ना जस्ट अभी अभी, सिंपल वाले के लिए। पहला केस ले लो, पहला केस क्या है आगे देख लो, पहला केस यहां देखो, मैं बोलता हूं एम इज इक्वल टू क्या आ गया है, एम ई इंटू में एम नॉट। बोलो करेक्ट।
अब मैं बोलता हूं इसके अंदर थोड़ा सा देखना, बोला sir M E, M E की बात है, और एम ई कितना निकाला था मैंने, सिंपली एम ई निकाल के आए हैं अभी अभी, वन प्लस डी अपॉन में एफ ई। बोलो निकाल के आए हो नहीं निकाल के आए भाई? ये देखो ये रहा, ये रहा देखो one plus D upon F E, M E तो निकाला ही है। किसकी बात कर रहा हूं? मिनिमम डिस्टेंस डी पे। केस वन है image formed at D distance, ठीक है, बोलो करेक्ट है, डी डिस्टेंस की बात कर रहे हैं। अब बात देखो यहां से, बोलो सर ये तो हो गया, एम नॉट क्या होगा? एम नॉट होगा भाई, यहां पे देखो एम नॉट का मतलब क्या हुआ कि सर वी नॉट, और वी नॉट का मतलब क्या हुआ, देखो थोड़ा सा अगर आप लोगों को याद हो तो एम ई तो ये हमारा हो गया। अब मैं बात करता हूं यहाँ पे एम नॉट की, और एम नॉट क्या होगा? एम नॉट हमारा हो जाएगा भाई कि सर ये हमारा ऑब्जेक्ट और ये सर लगता है और लोगों को नींद आ रही है इसलिए रिप्लाई नहीं कर रहे। अरे कोई बात नहीं यार, कोई बात नहीं, कोई बात नहीं, कोई बात नहीं, नींद आने दो, अभी नींद आएगी बाद में एग्जाम के टाइम पे बहुत दिक्कत होगी। क्या हो जाएगा देखो ये हमारा हो जाएगा V naught upon U naught. बोलो करेक्ट है? अगर ये करेक्ट है भाई मेरे तो यहां से देख लो क्या हो जाएगा, दोनों को एड ऑन कर दो, m इज इक्वल टू क्या आ जाएगा, यह आ जाएगा माइनस वी नॉट अपॉन में क्या हो जाएगा यू नॉट, और क्या हो जाएगा मेरे भाई वन प्लस में डी अपॉन में एफ ई। बोलो करेक्ट है? सुजीत शर्मा हेलो बेटा, कोई बात नहीं बेटा, लेट हो गए तो कोई दिक्कत की बात नहीं है यार, लेट हो गए कोई दिक्कत की बात नहीं है। सुजीत शर्मा हेलो बेटा, कोई बात नहीं है। तो क्या हो गया minus V naught upon U naught, बोलो करेक्ट है? Minus V naught upon U naught हमारा हो गया है, ठीक है। अगर ये हो गया है तो आप कोई बताएगा क्या होगा सर इसके अंदर, जल्दी मुझे बताओ। नहीं सर ऐसा नहीं है। विशाल कुमार, एस कुमार, ओके बेटा जल्दी बताओ।
अगर एक केस और ले लो, अब मैं बोलता हूं कि सर मान लीजिए, अब हम लोग क्या करते हैं थोड़ा सा कि सर इसको मैं मान लेता हूं कि जो ये वी नॉट है, वी नॉट है और एक हमारा है यू नॉट, इनको क्या मैं और नहीं मान सकता? यानी कि अगर यू नॉट की मैं बात करता हूं और वी नॉट की मैं बात करता हूं तो क्या मैं इसको ट्यूब लेंथ के फॉर्म में नहीं ले जा सकता? क्या कर सकता हूं बेटा, ट्यूब लेंथ की फॉर्म में नहीं ले जा सकता? जल्दी बताओ, ट्यूब लेंथ की फॉर्म में नहीं ले जा सकता? जल्दी बताओ, क्योंकि मैं मान लेता हूं कि ये मेरा क्या है, एफ नॉट है और ये मेरा क्या हो जाएगा, एल। अब कैसे लिखा गुरुजी, बोला दिमाग में आएगा कैसे लिखा। भाई मैं बोलता हूं कि अगर मेरा जो ऑब्जेक्ट है अगर यहां पे रखा हुआ होगा तो ये हमारी अप्रोक्सीमेटली इसके इक्वल होगी या नहीं होगी, मेरे को तो इतना सा बता दो। अगर ये यहाँ पे शिफ्ट होता है तो इसका मतलब क्या हुआ सर, ये यहाँ पे शिफ्ट होगा। अगर इस तरफ शिफ्ट होगा तो ये बीच की जो डिस्टेंस होती है ना एल, इसको हम लोग बोल देते हैं ट्यूब डिस्टेंस। क्या बोल देते हैं, ट्यूब लेंथ बोल देते हैं। क्या बोल देते हैं, ट्यूब लेंथ मैं इसको बोल देता हूं। क्या बोल देता हूं, ट्यूब लेंथ मैं बोल देता हूं। यानी कि सर एडजस्टमेंट कितना होता है। Okay, old student S Kumar, okay okay okay, welcome बेटा, वेलकम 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 बेटा, बहुत बहुत स्वागत है आपका adda247 में। ओके बेटा, बहुत बहुत स्वागत है। ठीक है भाई, अगर किसी को कोई डाउट होता है, क्वायरी होता है, तो वो आप लोग मुझसे ना डायरेक्ट कांटेक्ट कर सकते हो। जिसने नहीं, अगर मैं, अगर जिन्होंने अगर ग्रुप ज्वाइन नहीं कर रखा है तो इस पे कर सकते हो, Gajendra dot Kumar at the rate Adda twenty four seven dot com. इस पे अगर किसी को कोई भी दिक्कत होती है नोट से रिलेटेड, वो इस पे मेरे को मेल कर सकता है। ठीक है, ओके बेटा, करेक्ट है, बोलो करेक्ट है नहीं है, जल्दी बताओ, बोलो करेक्ट है। अब एक चीज मुझे बताओ थोड़ा सा, अगर एक चीज मुझे बताओगे तो क्या हुआ, थोड़ा सा सोचो अब, बोलो भाई, जल्दी बताओ भाई, एक चीज सोचो, थोड़ा सा दिमाग लगाओ यहाँ पे। दिमाग ये कह रहा है कि मान लीजिए ये तो आप लोगों के पास है, ये तो आप लोगों ने निकाल लिया है, अब मैं बोलता हूं इसको इसके फॉर्म में लिखना चाहते हो तो m इज इक्वल टू क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा यहां से सर माइनस में हो जाएगा L upon F naught one plus D upon में एफ ई। बोलो करेक्ट है या नहीं, जल्दी से मुझे बता दो, बोलो है या नहीं है, जल्दी से बताओ, जल्दी बताओ भाई, जल्दी बताओ, जल्दी से, जल्दी से मुझे बताओ क्या करेक्ट है नहीं है, जल्दी से बताओ भाई।
जल्दी बताओ भाई, क्लियर है? क्लियर है नहीं है? अगर ये क्लियर है तो सेकंड केस और ले लो इसका, वो ले लो कि मान लीजिए मैं बोलता हूं कि सर सेकंड इमेज है, इमेज जो है ना वो बन रही है बेटा इनफाइनाइट पे। अगर इनफाइनाइट पे इमेज बन रही है तो क्या हो जाएगा? अगर इनफाइनाइट के लिए आपको याद हो तो एम ई कितना था हमारा, एम ई था सर डी अपॉन में एफ ई, बोलो करेक्ट है नहीं है? बोलो है नहीं है? डी अपॉन में क्या था, एफ ई था, बोलो था या नहीं था, जल्दी मुझे बताओ। अगर था तो इसी तरीके से एम नॉट क्या हो जाएगा सर, एम नॉट तो हमारा सेम रहेगा, क्या रहेगा भाई, वी नॉट अपॉन में क्या हो जाएगा, you not, correct है। यहाँ पे ही हमारा क्या हो जाएगा बेटा, एम इज इक्वल टू क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा sir minus V naught upon में you not into में हो जाएगा डी अपॉन में एफ ई, बोलो करेक्ट है। और इसको अगर लेंथ के रिस्पेक्ट में बोलो करेक्ट है नहीं है, जल्दी बताओ क्या है, माइनस वी नॉट अपॉन में you not into में डी अपॉन में एफ ई, इंटू में क्या हो जाता है, डी अपॉन में एफ ई, बोलो करेक्ट है। Sir some disturbance sound check come from your studio, okay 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 okay, ठीक है बेटा, ठीक है ठीक है ठीक है, सॉरी सॉरी, मैं देख लेता हूँ एक बार, कोई बात नहीं, मैं देख लेता हूँ, देख लेता हूँ, देख लेता हूँ बेटा, एक सेकंड एक सेकंड एक सेकंड एक सेकंड। अब मेरे को एक चीज बताओ, थोड़ा सा सोचो, अगर इसको मैं देखता हूं तो क्या हो जाएगा, ये हमारा बन गया। अगर इसको एल लेंथ के रिस्पेक्ट में जाओगे तो m इज इक्वल टू क्या हो जाएगा बेटा, m इज इक्वल टू हो जाएगा minus L upon F naught into में डी अपॉन में क्या हो जाएगा बेटा, एफ ई, बोलो करेक्ट है। कितने लोगों को ये याद है, कितने लोगों को ये याद है, जल्दी से मुझे बताओ कितने लोगों को याद है कि sir minus L upon F naught into में डी अपॉन एफ ई, कितने लोगों को याद है? ये हमारा क्या हो जाता है, इसका दूसरा फॉर्मेशन हो जाता है। जब हम लोग बात करते हैं इमेज हमारी कहां बन रही है, इनफाइनाइट के ऊपर। इमेज हमारी कहां बन रही है बेटा, इनफाइनाइट के ऊपर बन रही है, तो ये केस हम लोग ले लेते हैं। बोलो दोनों समझ में आया नहीं आया? मैंने देखो दोनों की दोनों बेहतरीन ढंग से एक्सप्लेन कर दिए हैं, सिंपल तरीके से मैंने एक्सप्लेन किया है, जिससे क्या है एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से आप लोग इजीली निकाल पाओगे। तो ये हमारा देखो क्या है, अब यहाँ पे आप लोग एल लिख सकते हो। एल हमारी क्या होती है बेटा, ये होती है लेंथ, ये हमारी क्या होती है लेंथ, और लेंथ हमारी क्या होती है, लेंथ का मतलब हो जाता है ट्यूब लेंथ। क्या होती है, ट्यूब लेंथ की बात करता हूं। किसकी बात करता हूं बेटा, ट्यूब लेंथ की मैं बात करता हूं। किसकी बात करता हूं, ट्यूब लेंथ की मैं बात करता हूं। बोलो ठीक है, बोलो ठीक है या नहीं है, जल्दी से मुझे एक बार बता दो कमेंट करके कि क्या इतना ठीक है या नहीं है। ये हमारी क्या हो गई है, ट्यूब लेंथ हो गई है। बोलो ठीक है, अगर ठीक है तो चलिए आगे चलते हैं और Telescope को देख लेते हैं। किसी को डाउट हो तो मुझे पूछ लो, डाउट हो तो मुझसे पूछ सकते हो आप लोग कि कहीं कोई डाउट रह गया हो तो बोलो भाई, कहीं भी कोई डाउट हो तो आप लोग मुझसे पूछ सकते हो, जल्दी बोलो। अब Telescope की बात करते हैं तो Telescope का फंक्शन आप लोगों को पता ही लग गया है कि सर इसका यूज हम लोग करते हैं हमारे से दूर जो प्लैनेट्स हैं, उसके अलावा जितने भी हमारे से दूर ऑर्बिट्स हैं या जितनी भी चीजें हैं उनको हम लोग देखने के लिए इसका यूज करते हैं, जिसको हम लोग बोल देते हैं बेटा कभी कभी एस्ट्रोनॉमिकल Telescope, यानी कि जो हमारे एस्ट्रोनॉमर्स होते हैं ना उनके लिए ये काम आता है। बोलो ठीक है, अगर ठीक है तो अब यहां से देखिए क्या है कि सर ये हमारा क्या है, मैंने बोला कि ये हम लोग जो ऑब्जेक्ट की तरफ रखते हैं ना बेटा, इसको रखते हैं लार्ज अपर्चर का, और लार्ज हमारी क्या होती है इसकी फोकल लेंथ होती है। जो आई की तरफ रखा जाता है उसको हम लोग बोलते हैं स्मॉल अपर्चर और स्मॉल लेंथ। क्या होती है स्मॉल अपर्चर और इसकी स्मॉल क्या होती है फोकल लेंथ हमारी होती है। बोलो करेक्ट है। उसके अलावा जितने भी लोग नए हैं उनको भी मैं बता देता हूं कि अपनी कल से स्टार्ट होने वाली है उड़ान सीरीज, और उड़ान सीरीज के अंदर हम लोग देखेंगे कि कैसे हम लोग चैप्टरों को बिल्कुल मक्खन की तरह पढ़ लेंगे और सारे चैप्टर्स को कर देंगे सात दिन में। होली स्पेशल गिफ्ट है इसके अंदर बेटा। स्टार्टिंग के तीन दिन यानी कि आज फोर्टीन है, फिफ्टीन, सिक्सटीन, सेवनटीन, तीन डेज में लाइव लूंगा। दो दिन तीन दिन आप लोगों को रिकॉर्डेड फॉर्म में मिलेगा, बट यार रिकॉर्डेड मत समझना यार उसको, उसके लिए मैंने बहुत मेहनत करी है, उसके लिए उसको रिकॉर्डेड मत समझना, क्योंकि मेन चीज आपको भी पता है होली का फेस्टिवल है, तो आप लोगों की पढ़ाई ना छूटे इसके लिए मैं पहले ही सारी चीजें मैं कर लूंगा। यशवंत लाल सर हिंदी में रीड करें, ओके बेटा ठीक है हिंदी में। अब इसका मतलब क्या हुआ कि हम लोग जो पढ़ेंगे बेटा, और उसके अलावा जो मैं मिलूंगा आप लोगों को लाइव नेक्स्ट, वो मिलूंगा ऑन मंडे। मंडे को तो मेरी लाइव होने वाली है वापस से, ठीक है भाई, तो टेंशन की बात नहीं है। ये जो सीरीज है ना यार, इतनी गारंटी है अगर इस सीरीज को जिसने पढ़ लिया ना, उड़ान सीरीज को, इसके बाद में उसको दिक्कतें नहीं होंगी। कितनी बजे उड़ान सीरीज का टाइमिंग लिख लो, कल से होने वाली है स्टार्ट, शाम को सात से नौ बजे तक उड़ान सीरीज के अंदर सारे लोग उड़ने वाले हो। और उसके अलावा जो हमारा ये क्रैश कोर्स चल रहा है, इसकी क्लासेस मैं आप लोगों की मिस नहीं करवाऊंगा। जितने भी लोग हैं भाई सबकी क्लासेस होंगी, और इसकी क्लासेस को मैंने शेड्यूल करा दिया है दो से तीन बजे, दो से तीन बजे हम लोग पढ़ेंगे ना, तो मैं आपका इसका नुकसान होने दूंगा ना ही यहाँ पे। सर जेई कोर्स है क्या? हर्षिता बेटा टेंशन ना लो आप, देखो इसके अंदर जो आप लोग पढ़ने वाले हो ना वो बेहतरीन बड़े लेवल पे पढ़ने वाले हो यार, बड़े लेवल पे। इसके बाद में आप लोगों को कोई दिक्कत की बात नहीं होगी, सिर्फ अब आपकी जो बात होगी वो सिर्फ और सिर्फ प्रैक्टिस की बात होगी। जिसने प्रैक्टिस की वो आगे बढ़ेगा, जिसने प्रैक्टिस नहीं की वो वहीं पर रह जाएगा, सिर्फ इतना सा मान लो। इसके बाद में बहुत प्लानिंग है यार मेरी, बस चीजें यही है कि आप जैसे स्टूडेंट्स बहुत और जुड़े। बेटा आज से था, लेकिन क्या हुआ आज थोड़ा सा टेक्निकल प्रॉब्लम था जिसकी वजह से आज नहीं हो पाया, लेकिन मैंने फिर भी एक प्रॉमिस किया है कि मैंने आप लोगों की क्लासेस का नुकसान नहीं होगा। मैं हैंड टू हैंड स्टूडियो आया, अब लोगों को एयर से ही पता लग रहा होगा, स्टूडियो आया और मैंने फिर आपकी क्लासेस कंडक्ट कराई है। अभी जस्ट मैंने लगवा दी क्लास, जिसके बाद में क्या है कि आप लोगों की क्लास हो यार, क्लास आप लोगों के नुकसान ना हो, इसलिए। ठीक है भाई, क्लियर है? अब क्लियर है तो चलो इसको भी देख लेते हैं, इस Telescope के देख लेते हैं। यस बेटा बिल्कुल, कि फ्लाइंग करेंगे विदाउट विंग्स के, लेकिन इतना गारंटी है यार जिसने इसको मजे से पढ़ाना यार, जिसने मेरी मेहनत अगर मैराथन के अंदर देखी है ना, उससे डबल मेहनत है, इतनी गारंटी दे रहा हूं। मैराथन के अंदर मैंने साढ़े आठ घंटे आप लोगों की लाइव क्लास ली थी, चैप्टर्स को पढ़ाया था, और उसके बाद में फिर मैंने सेकंड पार्ट लेके आया था। जितनी मेहनत मैंने उसके लिए की थी ना, उससे ज़्यादा मेहनत इसके लिए है। ये यार मेरा ये मान लीजिए ये ड्रीम ही है कि यार आप लोगों को बिल्कुल एक खतरनाक सीरीज हो जिसमें मज़ा आ जाए आप लोगों को, इसलिए।
ठीक है। तो चलिए यहां पे देख लीजिए m इज इक्वल टू क्या हो जाएगा बेटा, m इज इक्वल टू क्या हो जाएगा, m इज इक्वल टू हो जाएगा बेटा यहाँ पे tan beta upon tan alpha, correct है ना? इतना तो सबको पता लग गया होगा। M इज इक्वल टू ये मैं कैसे लेता हूं ये तो सबको पता लग गया है। अनिर्बन हेलो बेटा। अब मेरे भाई देखो, मैं एक चीज बोलता हूं आप लोगों को, क्या बोला हुआ है कि सर हम लोग लेते हैं जो ऑब्जेक्ट होता है उसकी मिनिमम डिस्टेंस को। अगर मिनिमम को मैं लेता हूं तो इसका मतलब क्या हुआ कि सर ये हमारा क्या होता है अल्फा, लेकिन इधर हाइट नहीं पता मुझे, इधर की तरफ पता है, इसलिए मैंने इसको अल्फा इधर मान लेता हूं। वैसे ही क्या होता है सर, ये हमारा क्या होता है बेटा बीटा होता है, बोलो करेक्ट है नहीं है? यही हमारा क्या होता है बीटा होता है, बोलो है या नहीं है? ये हमारा क्या होता है बीटा होता है। मिस्टर एक्स हेलो बेटा कैसे हैं? सर मैं मैं थ्योरी बताएंगे बेटा, थ्योरी थ्योरी प्लस न्यूमेरिकल्स, बस याद रखना, चाहे वो नौ नौ की जगह साढ़े नौ भी हो सकता है यार, फिक्स नहीं है, बट मिनिमम इतना है। कल से स्टार्ट हो जाएगा आपका ये सीरीज जिसके अंदर हम लोग कल पढ़ने वाले हैं, वो चैप्टर पढ़ने वाले हैं बेटा आप लोगों के लिए, एट्थ चैप्टर इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स। बेटा चौबीस मार्च से है ना, तो इतनी गारंटी है, चौबीस मार्च से तो पहले ही हो जाएगी यार सीरीज अपनी, इक्कीस मार्च को कंप्लीट फिजिक्स, इक्कीस या बाईस को हो जाएगी कंप्लीट, मैं फिजिक्स कंप्लीट करा दूं। कोई बात नहीं बेटा, कोई बात नहीं। तन्वी हेलो बेटा, कोई बात नहीं, कोई बात नहीं यार, कोई दिक्कत नहीं है। सेशन आपके पास आया, रिकॉर्डेड फॉर्म में है, सब कुछ अवेलेबल, तो काई को डरना यार। तो देखिए आप टेन अल्फा निकाल लेते हैं। टेन अल्फा क्या कहता है सर? अल्फा कहता है परपेंडिकुलर क्या है भाई, ए डैश बी डैश लिख दो, A dash B dash upon में बेस, बेस क्या है बी डैश ओ, क्योंकि भाई ये हमारा क्या है ऑब्जेक्ट, इसकी पॉइंट ओ है, ये हमारा क्या है ई है, ठीक है। अब टेन बीटा की अगर मैं बात करता हूं तो टेन बीटा हमारा क्या हो जाता है, टेन बीटा हो जाता है सर, यहां से अगर आप लोग निकालते हो तो टेन बीटा जो हमारा हो जाएगा बेटा वो हमारा हो जाएगा यहां से टेन बीटा हो जाएगा sir, tan beta is equal to क्या हो जाएगा भाई, इसको चाहे पी क्यू की फॉर्म में लिख लो, नहीं तो ये लिख लो A dash B dash upon में क्या हो जाएगा B dash E, A dash B dash. Theory plus numerical physics, yes बेटा थ्योरी प्लस न्यूमेरिकल, इसलिए तो मैंने बोला कि ये तुम्हारा मजा आ जाएगा यार, गारंटी है, सब चीज हो जाएगा, सब कुछ होगा यार, टेंशन ना लो, सिर्फ विश्वास रखो बस। और एक चीज याद प्रॉमिस करो कि अपने जितने दोस्त हैं, आठ से नौ नहीं बेटा, सात से नौ, सात से नौ सीरीज का टाइमिंग है उड़ान का। और ये जो बैच चल रहा है इसको भी मैं बंद नहीं कर रहा सात दिन के लिए, ये भी आप लोगों का होगा दो से तीन बजे दोपहर, कल से, कल दोपहर दो से तीन बजे आप लोगों का ये बैच जो है, अभी जो ये ट्वेंटी फाइव डेज का क्रैश कोर्स चल रहा है, इसके क्लासेस हैं वो आप लोगों की इस पे हो जाएगी, ठीक है, टेंशन मत लो। तो मेरे भाई यहां से क्या हो जाएगा, ये देखो ये क्या हो जाएगा sir, A dash B dash upon में हो जाएगा बी डैश और ई। बोलो करेक्ट है मेरे भाई, बोलो करेक्ट है या नहीं है?
अगर करेक्ट है तो देखो यहां से क्या हुआ, टेन बीटा की वैल्यू डालो क्या हो जाएगा सर, टेन बीटा हो जाएगा A dash B dash upon में क्या हो जाएगा भाई बी डैश ई, और इसी के साथ इसको अल्फा लिखोगे इनटू में क्या हो जाएगा इसका जस्ट अपोजिट यानी sir B dash O divided by हो जाएगा ए डैश बी डैश। बोलो करेक्ट, इससे ये कैंसिल आउट क्या हो जाएगा मेरे भाई B dash O divided by B dash E. बोलो ठीक है मेरे भाई, ये हमारा क्या हो जाता है एम की वैल्यू। अब मेरे को एक चीज बताओ, बी डैश ओ और बी डैश ई क्या होगी, बी डैश ओ और बी डैश ई क्या होगी? सामिया खान हेलो बेटा, जल्दी बताओ सबको भाई। बैच नहीं है बेटा, सीरीज है, उड़ान सीरीज है भाई आप लोगों के लिए। बोर्ड के एग्जाम, जितने बोर्ड के एग्जाम देने वाले हैं भाई सबके लिए यार। इसमें हम लोग कर देंगे सेवन चैप्टर्स को सेवन दिन में किल। संडे हो, सैटरडे हो, होली हो, कुछ भी हो, आप लोगों की क्लासेस चलेगी। सर उड़ान बैच में उड़ाना मत, थोड़ा धीरे ही चलना, आपकी स्पीड बहुत है। <laughs> नहीं बेटा, बिल्कुल सारे कॉन्सेप्ट को मैं पढ़ाने वाला हूँ, ठीक है। उड़ान बैच तो विक्रम शुरू सर शुरू कर रहे हैं क्या? नहीं बेटा, मैं ही कर रहा हूं उड़ान बैच तो, ठीक है। टेंशन ना लो यार, यार इतनी गारंटी दे रहा हूं। देखो ये उड़ान अगर आप लोगों ने पढ़ लिया ना ढंग से, तो फिर आप लोग ये मान लीजिए आप लोग तैयारी में बहुत आगे चले जाओगे, इतनी गारंटी है। सारी चीजें हैं, कॉन्सेप्ट बेस्ड, न्यूमेरिकल्स, कॉन्सेप्ट सब फुल ऑन धमाल। देखो मेरे भाई ये क्या हो जाएगा सर, एफ नॉट ई। भाई मेरे देखो F not O, F not O क्या होगा, सीधा सीधा हम लोगों को लिखा हुआ है सर एफ एफ ओ हो जाएगा, और ये क्या हो जाएगा यू ई हमारा हो जाएगा। यू ई का क्यों मतलब है कि सर ये जो डिस्टेंस होती है ना, ये क्या होती है, यू होती है जहां हमारा ऑब्जेक्ट रखा हुआ होता है, और ये अपोजिट डायरेक्शन में तो माइनस यू ई, और ये क्या है पॉजिटिव डायरेक्शन में तो ये हो जाएगा एफ नॉट। एफ नॉट क्यों लिया है, क्योंकि सर ये हमारा जो वी के बराबर ही है एफ नॉट। एफ नॉट क्या है सर, ये हमारा जहां मिल रहा है ना, ये हमारा क्या है इसका फोकल, फोकल बोलो सही है। आपके स्माइल स्माइल बहुत अच्छी है, थैंक यू बेटा। ओके बेटा, अरे टेंशन ना लो यार, टेंशन ना लो, इतना मजा आएगा ना कल की सीरीज। और एक चीज प्रॉमिस करो, जितने भी अपने दोस्त हैं फ्रेंड्स हैं सबको कर दोगे। सर मेरे थोड़े कॉन्सेप्ट हिले हुए हैं, बेसिक से लेना। अरे बेटा बिल्कुल बेसिक होगा यार, उस क्लास के बाद में कुछ नहीं, बस ये मान लो। और एक चीज ध्यान रखना, अपने जितने भी दोस्त हैं फ्रेंड्स हैं सबको लेके आने की जिम्मेदारी आपकी है। आप लोग, मैं ये चाहता हूं कि अपना ये जो परिवार है बहुत बेहतरीन, मजा तभी आएगा यार उस सीरीज का एक्चुअली में, ठीक है। तो देखो क्या हो जाएगा, ये हमारा हो जाएगा एफ नॉट एफ ई कितना है, हाँ ये हो जाएगा एफ नॉट अपॉन में यू ई। और यू ई जो हमारा होता है ना बेटा, यू ई अभी मैं पढ़ा के आया हूँ, यू ई क्या होता है सर, यू ई हमारा होता है वन प्लस डी अपॉन में एफ ई। बोलो करेक्ट है, बोलो करेक्ट है, यही तो होता है, यही तो होता है, यही तो हमारा होता है एफ ई। बोलो करेक्ट है नहीं है, बोलो है नहीं है, वन प्लस डी एफ वन। हाँ सर विक्रम सर भी यही बैच।
आई डोंट नो बेटा, फ्रेंड्स हमसे बेटा आई डोंट नो, मजा आएगा बेटा बिल्कुल, टेंशन ना लो यार, सब मैं करवा दूंगा यार, मैं हूं यार, टेंशन ना लो। अब यू ही अगर ये है तो भाई इसको लिख दो, अगर इसको लिखोगे तो क्या होगा देखो, नहीं तो इसको पहले पूरा ही लिख लो। देखो आप लोगों को याद हो तो ये हम लोगों ने क्या लिखा हुआ है, ये हम लोग लिखते हैं sir F E, one upon F E plus one upon D E, यही तो था भाई। ये एक्चुअली में क्या था, वन अपॉन यू ई की मैं बात करता हूँ, वन अपॉन यू ई जो हमारा था वो हमारा कितना था भाई, वन अपॉन यू ई की मैं बात करता हूँ कितना था ये, one upon F E plus में वन अपॉन डी ई तो था, वन अपॉन डी, बोला करेक्ट है, यही तो था एफ ई। अगर यही था तो इसको यहाँ रख दो, क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा माइनस एफ नॉट अपॉन में क्या हो जाएगा भाई, कुछ नहीं, यहाँ पे लिख लीजिए वन अपॉन एफ ई और प्लस में हो जाएगा डी अपॉन में वन अपॉन में, इसको थोड़ा सा सही लिख लीजिए, ला, ला, ला। ये हो जाएगा। और यहां से क्या हो जाएगा बेटा, one upon F E plus में वन अपॉन डी, बोलो करेक्ट है। यहां से एफ ई बाहर ले लो, क्या करो बेटा, एफ ई को बाहर ले लो, एफ ई को क्या करो बेटा, कॉमन ले लो, एफ ई को कॉमन ले लो, वन अपॉन एफ ई इसको कॉमन ले लो, और वन अपॉन एफ ई जब कॉमन लोगे तो क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा minus F naught upon F E, और ये मेरा भाई क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा यहां से वन प्लस में एफ ई अपॉन में हो जाएगा डी। बोलो करेक्ट है, बोलो करेक्ट है नहीं है, जल्दी से बताओ फ्रेंड्स, हमसे आगे निकल जाएंगे। ट्वेल्थ में कौन कौन है बेटा, जस्ट टेंशन ना लो यार, टेंशन ना लो, जल्दी बताओ करेक्ट है। अगर ये करेक्ट है, अगर ये करेक्ट है तो इसी प्रकार से अगर ये मैंने कहा लिया है डी डिस्टेंस पे है, डी डिस्टेंस पे, इसी प्रकार से मान लीजिए आप लोग लेते हो इनफाइनाइट के ऊपर, तो इनफाइनाइट पे क्या हो जाता है बेटा, one upon U E is equal to क्या होता है, वन अपॉन एफ ई होता है ना। अगर होता है तो ये एम इक्वल टू क्या हो जाएगा, एम इक्वल टू हो जाएगा माइनस एफ नॉट अपॉन में क्या हो जाएगा, एफ ई। बोलो करेक्ट है, यही हमारी वैल्यूज होती हैं, बोलो है या नहीं, यही हमारी वैल्यूज होती हैं, minus F naught upon F E. Sir father of chemistry Vikram sir, okay okay okay, ठीक है ठीक है ठीक है, ठीक है भाई, तो ये था आपके लिए, मैंने सारी चीजें ऑलमोस्ट 54 मिनट्स में यार कंप्लीट करा दी हैं, तीनों के तीनों सिंपल माइक्रो जो स्कोप है, उसके अलावा compound microscope है और Telescope, तीनों की तीनों चीजें मैंने कंप्लीट करा दी हैं। ठीक है भाई, तीनों की तीनों चीजें मैंने कंप्लीट करा दी हैं आप लोगों के लिए। बताओ भाई करेक्ट है? किसी को कोई डाउट हो तो बोलिए, डाउट थोड़ी है भाई किसी को अब। तो भाई कल के लिए तैयार हो ना सारे, तैयार हो, अपने जितने दोस्त हैं कम से कम दो दो दोस्त को पकड़ के लेके आना सारे लोग। और कल की जो सीरीज है जिसके अंदर उड़ान, ठीक है भाई उड़ान सीरीज है 7 से 9 बजे तक पर डे। और उसके अलावा जो ये हमारा क्रैश कोर्स है इसकी जो टाइमिंग रहेगी कल से वो रहेंगी 2 से 3 बजे। तो भाई क्रैश कोर्स में भी जुड़ जाना और देख लेना क्रैश कोर्स को भी। और उसके अलावा उड़ान सीरीज में तो सबको जुड़ना ही है, और अपने जितने फ्रेंड्स हैं दोस्त हैं सबको लेके आना है। Sir thank you, thank you sir for your, thank you sir for class. Okay बेटा, थैंक यू बेटा सभी को भाई, thank you so much Adda247 school से जुड़ने के लिए। अगर मेरा पढ़ाया हुआ अच्छा लगा है तो इसको लाइक कर देना, शेयर कर देना, कमेंट कर देना। और उसके अलावा कहीं भी कोई डाउट रहता है तो कमेंट सेक्शन के अंदर जरूर लिखें, जिससे क्या है कि मैं और मेरी जो टीम है आप लोगों के डाउट्स को क्लियर करें और इजीली आप लोग अपने एग्जाम के अंदर बहुत बेहतरीन परफॉर्म करें। तो जुड़ना ना भूलें कल मेरे साथ उड़ान सीरीज के अंदर, और चीजों को बिल्कुल उड़ा के रख देंगे मेरी लैंग्वेज में। ठीक है भाई, तो thank you so much Adda247 school से जुड़ने के लिए भाई। गुड नाइट सभी को, शब्बा खैर। तो मिलते हैं कल दोपहर 2 से 3 बजे क्रैश कोर्स वाले बैच में, और शाम को 7 से 9 बजे उड़ान सीरीज के अंदर। Thank you so much.